जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, रशिया के Sukhoi Su-57 fighter aircraft को लेकर एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है और ये खबर रशिया के aircraft कॉर्पोरेशन के लिए काफी चिंता का विषय बन सकता है। हाल ही में आप लोगों को पता होगा कि रशिया के एयरफोर्स के लिए छिहत्तर Sukhoi Su-57 fifth generation fighter एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है और रशिया की तरफ से दावा यह भी किया जा रहा है कि इस साल के अंत से रशिया को ये aircraft मिलना भी शुरू हो जाएगा। पर फाइनली अब पता चल रहा है कि रशिया को ये फाइटर aircraft कोई आधुनिक इंजन के साथ नहीं मिलेगा और रशिया द्वारा जो आधुनिक इंजनों के साथ एयरक्राफ्टों को डिलीवर करने का बात कहा गया था उसमें रशिया को काफी बड़ा विफलता मिला। दोस्तों बेसिकली देखे तो दोस्तों बेसिकली देखे तो रशिया द्वारा छिहत्तर फाइटर एयरक्राफ्टों के ऑर्डर के साथ साथ ये भी बताया गया था कि इन एयरक्राफ्टों के इंजनों को लेके दो स्टेज में काम किया जाएगा, जबकि पहले स्टेज में इसमें एक सेकेंड जनरेशन के इंजन लगाया जाएगा जिसे हम izdeliye 30 के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये वही इंजन है जिसे सुखोई 35 और सुखोई 30 में इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि सेकेंड स्टेज में इसमें एक आधुनिक और बेहतरीन तरीके का इंजन का इस्तेमाल किया जाने का बात कहा गया था और रशियन एजेंसीज के मुताबिक ये इंजन 2022 तक इस्तेमाल होने लायक बन जाएगा। पर अब खबर ये भी आ रहा है कि रशिया शायद 2022 के टाइमलाइन तक इन इंजनों के डेवलपमेंट को कंप्लीट ना कर पाए। अमेरिकी एक्सपर्टों की तरफ से यह भी बताया गया है कि रशिया की तरफ से बनाया हुआ सुखोई 57 में शायद 2028 से पहले तक आधुनिक इंजन लगाना पॉसिबल नहीं होगा और रशिया द्वारा जो छिहत्तर एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है इसे पुराने और कमजोर इंजन के द्वारा ही फ्लाई किया जाएगा। इवन अमेरिकी एक्सपर्टों का यह भी कहना है कि इन पुराने इंजनों के मदद से फिफ्थ जनरेशन के इन एयरक्राफ्टों के कैपेबिलिटीज कितना बढ़ेगा ये अभी भी संदेह में है, जबकि ये प्रॉपरली पावर सप्लाई कर भी पाएगा कि नहीं इसे लेके भी अमेरिका की तरफ से सवाल उठाया जा रहा है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि कुछ दिन पहले भी रशियन एजेंसीज की तरफ से बताया गया था कि रशिया के सुखोई 57 के लिए जो आधुनिकतम इंजन का निर्माण किया जा रहा है वो पावर और टेक्नोलॉजी के मामले में अमेरिका के एफ वन थर्टी फाइव engine मतलब एफ थर्टी फाइव में इस्तेमाल होने वाले इंजन से भी आधुनिक इंजन है। पर इंजनों को लेकर इस तरीके का खुलासा और टाइमलाइन में इतना मुश्किलें आने के बाद अब सवाल तो लाजमी है कि रशिया की तरफ से जो इंजन बनाया जा रहा है क्या वो सच में इतना आधुनिक इंजन बन पाएगा। दोस्तों ये इंजन ही था जिसके कारण भारत रशिया के सुखोई 57 प्रोजेक्ट से अपने आप को बाहर कर लिया है और खुद के ही दम पे अब फिफ्थ जनरेशन फाइटर aircraft को बना रहा है। दोस्तों खाली रशिया इंजन नहीं बल्कि इन एयरक्राफ्टों में एक एक्स बैंड के active electronic scan air radar का भी इस्तेमाल करना चाहता है और उसका भी डेवलपमेंट फिलहाल चल रहा है, लेकिन इसका डेवलपमेंट भी कितना हद तक होना संभव हो पाया है इसके बारे में कोई खुलासा नहीं है। तो आखिरकार दोस्तों रशिया अभी भी फिफ्थ जनरेशन aircraft को पूरा पूरी फिफ्थ जनरेशन बनाने में सफलता हासिल नहीं कर पाया है और भारत द्वारा जो एएमसीए प्रोजेक्ट को अपने ही दम पे आगे बढ़ाने का बात कहा गया है वो अभी भारत की तरफ से लिया गया सबसे बेहतरीन और सही डिसीजन माना जा रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।